दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पांच ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे सेवेंथ ऑफ June के लिए डिविडेंड अनाउंस कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है मार्कसेंस फार्मा लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 83 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया 0.50 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेवेंथ ऑफ June की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ June की। साथ ही साथ में एक चीज का ध्यान रखिएगा, ये जो डिविडेंड है ये फाइनल डिविडेंड रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ऑप्टिमियस इंफ्राकॉम लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 226 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया 1.50 रुपीस का एंड इस डिविडेंड को भी देने की जो एक्स डेट है वो सेवेंथ ऑफ June की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ June की। एंड ये जो डिविडेंड होने वाला है ये इन टर्म डिविडेंड होने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Sesha Sai papers and boards limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 282 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया सिक्स रुपीस का एंड इस डिविडेंड को भी देने की जो एक्स डेट है वो सेवेंथ ऑफ June की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ June की। एंड ये डिविडेंड भी इन टर्म डिविडेंड रहने वाला है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Tata power company limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 215 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया टू रुपीस का एंड इस डिविडेंड को भी देने की जो एक्स डेट होने वाली है सेवेंथ ऑफ June की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ June की। एंड ये जो डिविडेंड रहने वाला है ये फाइनल डिविडेंड होने वाला है। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है यूनिपार्ट्स इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 566 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया सिक्स रुपीस का एंड इस डिविडेंड को भी देने की जो एक्स डेट है वो सेवेंथ ऑफ June की होने वाली है एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ June की। एंड ये जो डिविडेंड है ये इन टर्म डिविडेंड रहने वाला है। साथ ही साथ में अब अगर आपको इस स्टॉक को या फिर और किसी भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको इन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट्स यानी कि सेवेंथ ऑफ June से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर इतना ही। यही पांच स्टॉक्स थे जो कि सेवेंथ ऑफ June को डिविडेंड देने वाले हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.